नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Names World में। मैं Kamlesh Kumar. आज हम लोग जानेंगे fatima name ka matlab और fatima name के राशिफल के बारे में। साथ ही साथ यह भी जानेंगे दोस्तों कि fatima name के लड़कियों के लिए कौन सा रंग शुभ होता है, कौन सा दिन शुभ होता है, कौन सा अंक शुभ होता है और कौन सा पत्थर शुभ होता है। सबसे खास बात यह जानेंगे दोस्तों कि कौन से क्षेत्र में fatima name की लड़कियां अपना करियर बना सकती हैं जिसमें उनको ज़्यादा सफलता मिलेगी। दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो को शुरू करें, आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, अब वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं fatima name ka matlab यानी कि अर्थ। तो आप सभी को बता दें दोस्तों कि fatima ka arth होता है नबी मोहम्मद की बेटी, यानी कि ये एक अरबिक शब्द है और इसका अर्थ क्या होगा, नबी मोहम्मद की बेटी या एक मनोरम औरत को हम लोग fatima कहते हैं। दोस्तों चलिए जानते हैं fatima कौन से धर्म के लड़कियों का नाम होता है। तो ज़्यादातर लोग जानते होंगे, मगर फिर भी मैं बता दूं कि मुस्लिम धर्म में लड़कियों का नाम fatima होता है। शुभ अंक की बात करें दोस्तों तो शुभ अंक होता है पाँच और राशिफल की बात करें तो मेष राशि होता है fatima name के लड़कियों का। चलिए दोस्तों अब जानते हैं शुभ रंग कौन सा होता है। तो शुभ रंग होता है लाल, सफ़ेद और पीला। ये जो तीन कलर है बहुत अच्छा होता है। शुभ दिन की बात करें दोस्तों तो मंगलवार, मंगलवार बहुत अच्छा होता है fatima name के लड़कियों के लिए। और शुभ पत्थर की बात करें तो मूंगा अथवा गार्नेट रत्न बहुत अच्छा होता है fatima name के लड़कियों के लिए। दोस्तों अब सबसे खास बात जानेंगे कि fatima name के लड़कियों, लड़कियां कौन से क्षेत्र में अपना करियर बना सकती हैं। तो सेना में, आर्किटेक्ट में, अस्त्र शास्त्र में, वास्तुशास्त्र में ये अपना करियर बना सकती हैं या इनसे जुड़ा चीज़ों में जिनमें इनको ज़्यादा सफलता मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों fatima name की लड़कियां टीचर भी बन सकती हैं जिसमें उनको और ज़्यादा सफलता मिलेगी। दोस्तों ये थी खास बातें fatima name के लड़कियों के बारे में। अगर आप किसी fatima name की लड़की को जानते हैं तो उनके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले नाम के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।